हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो geyser repairing कोर्स की छठवें दिन की वीडियो है और आज के दिन हम ये जानने वाले हैं कि स्टोरेज टाइप electric geyser में कौन-कौन से पार्ट्स लगे होते हैं और उनका क्या-क्या कार्य होता है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने लिखा है स्टोरेज टाइप electric geyser के सभी भागों का विवरण और यहाँ पर हमने कुछ भागों का नाम लिखा है। कुछ नहीं, स्टोरेज टाइप सभी प्रकार के इले-, इलेक्ट्रिक जो geyser होते हैं उनके अंदर के सभी पार्ट्स को हमने यहाँ पर लिख दिया है और ये सभी के बारे में एक एक करके हम चर्चा करेंगे और बगल में आपको यहाँ पर चित्र भी दिखता रहेगा। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि स्टोरेज टाइप electric geyser में पहले नंबर पर हमने लिखा है स्टोरेज टैंक। आप इस चित्र को देख लीजिएगा, ये होता है स्टोरेज टाइप electric geyser का स्टोरेज टैंक। स्टोरेज टैंक का मतलब यह है कि इस geyser में जो पानी स्टोर होता है वह इसी टैंक के अंदर ही होता है और यह टैंक की जो कैपेसिटी होती है 6 लीटर, 10 लीटर, 15 लीटर, 25 लीटर इतना तक होता है। सबसे ज़्यादा जो है कि, अ, मार्केट में ज़्यादातर बिकता है 25 लीटर क्षमता का, अ, electric geyser. तो ये जो है कि स्टोरेज टैंक का मतलब यही है कि इसके अंदर 25 लीटर या 15 लीटर पानी को स्टोर किया जा सकता है और इसके अंदर जो है कि सारा सिस्टम फिट किया गया होता है। ये जो भी सिस्टम है इसमें से बहुत सारे ऐसे सिस्टम है जो कि इसी टैंक के भीतर ही मौजूद होते हैं। चलिए हम आगे बात करते हैं इसके बारे में। geyser असेंबली, ये चित्र देखिए, यह geyser असेंबली कहलाता है। इसमें आप देख सकते हैं पाइप की कुछ संरचना आपको दिखाई जा रही है और इस पाइप की संरचना में, अ, कुछ ऐसे पाइप है जिससे पानी इन किया जाता है इस स्टोरेज टैंक के अंदर। स्टोरेज टैंक के अंदर पानी इन करना, पानी उसके अंदर से निकालना, तो दो पाइप हो गया। उसके अलावा भी दो एक्स्ट्रा और पाइपें होती हैं जिनमें कि स्विच को डाला जाता है। स्विच मतलब एक थर्मोस्टेट स्विच होता है और एक ऑटो कट ऑफ स्विच होता है जो कि इसी असेंबली के अंदर पड़ता है। तो उम्मीद है कि आपको इसके बारे में समझ में आ गया होगा। यह लगातार पानी के अंदर ही रहता है। इसमें से सिर्फ दो ही पाइप ऐसे हैं जिनके मुंह खुले होते हैं जिससे पानी इन और आउट होता है, लेकिन दो ऐसे पाइप हैं जिनके मुंह बंद रहते हैं और उसी जो मुंह बंद है उसी पाइप के अंदर स्विच को डाला जाता है। स्विच मतलब आपका थर्मोस्टेट स्विच हो गया और ऑटो कट ऑफ स्विच हो गया। आगे बात करते हैं सबसे मुख्य पार्ट्स हीटिंग एलिमेंट की। यह एलिमेंट जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, एलिमेंट का आकार प्रकार दूसरा मतलब अलग-अलग हो सकता है। इसकी जो क्षमता होती है न्यूनतम दो हज़ार वाट या फिर अधिकतम तीन हज़ार वाट तक के हीटिंग एलिमेंट इस स्टोरेज टाइप इलेक्ट्रिक गीजर के अंदर लगाए जाते हैं। अब ये हीटिंग एलिमेंट को ही लाइट देना होता है और यह लाइट जो है कि पाते ही हीट होने लगता है, गर्म होने लगता है, जिसकी गर्मी से पानी जो है कि गर्म होता है। आप ध्यान दीजिएगा, कभी भी हीटिंग जो एलिमेंट है इसको बिना पानी का नहीं चलाया जाता है। बगैर पानी का आप यदि इसको चलाते हैं तो इसके ख़राब होने का खतरा बना रहता है। लेकिन इसकी से फिटिंग इस तरीके से की जाती है, स्टोरेज टाइप इलेक्ट्रिक गीजर की फिटिंग ऐसे की जाती है कि एक बार उसके टैंक के अंदर पानी चला गया तो इतना पानी तो मौजूद हमेशा रहेगा कि हीटिंग एलिमेंट उसमें लगातार डूबा रहे। जब भी आप चालू करेंगे तो पानी के अंदर ही ये ऑन होगा या ऑफ होगा। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे हीटिंग एलिमेंट क्या करता है, तो पानी को गर्म करने का कार्य करता है। उसके बाद यहाँ पर है थर्मोस्टेट स्विच। इस चित्र को देखिए, यह है थर्मोस्टेट स्विच और यह थर्मोस्टेट स्विच क्या करता है कि एक निश्चित तापमान तक पानी को गर्म करने में मदद करता है। कहने का मतलब यह है कि इसी थर्मोस्टेट स्विच के द्वारा ही हीटिंग एलिमेंट को लाइट दिया जाता है। और इसका जो यह पाइप दिख रहा है इस थर्मोस्टेट स्विच का, इस चित्र में देख लीजिए, जो पाइप दिख रहा है आपको, यह पाइप क्या होता है, हीट होता है। पानी जैसे जैसे गर्म होता है यह पाइप भी क्या होता है, गर्म होने लगता है। और जब यह पाइप गर्म होता है तो गर्म होने के बाद एक निश्चित तापमान इसकी सेटिंग की गई होती है थर्मोस्टेट स्विच की। इसके पीछे के साइड में एक नॉब बना होता है जिसको आप पेचकस से घुमा करके इसकी सेटिंग को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन कंपनी एक निश्चित सेटिंग करके दे दी जा दे देती है, जैसे 55 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास सेट किया गया होता है। तो पानी जो है लगातार 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक ही गर्म होगा, उससे ज़्यादा पानी गर्म नहीं होगा, उतना ही पानी गर्म होगा तभी जो है इससे जो लाइट इस हीटिंग एलिमेंट को मिलता है, यह लाइट क्या करता है, हीटिंग एलिमेंट की लाइट को काट देता है, तो हीटिंग एलिमेंट वहाँ पर बंद हो जाता है। तो इस तरीके से यह कुछ थर्मोस्टेट स्विच अपना कार्य करता है। उसके बाद हम आ जाते हैं ऑटो कट ऑफ स्विच पर। ये चित्र आप देखिए, यह भी देखने में सेम थर्मोस्टेट स्विच के जैसा ही दिख रहा है, लेकिन यह थर्मोस्टेट स्विच से थोड़ा सा अलग होता है। काम तो वही करता है जो थर्मोस्टेट स्विच काम करता है, वही यह भी काम करता है, लेकिन थोड़ा सा अलग ये होता है कि थर्मोस्टेट स्विच ऑल टाइम काम करता है, मतलब कि जितनी बार पानी गर्म हो जाता है उतने बार यह जो है कि थर्मोस्टेट स्विच हीटिंग एलिमेंट को बंद करने का काम करता है। लेकिन यह ऑटो कट ऑफ स्विच उस वक्त काम करता है जब थर्मोस्टेट स्विच किसी कारणवश खराब हो जाता है, मतलब पानी गर्म हो गया और पानी गर्म होने के बाद भी हमारा जो थर्मोस्टेट स्विच है वह ऑटो कट ऑफ मतलब कि हीटिंग एलिमेंट को बंद नहीं कर पा रहा है, तो ऐसी स्थिति में पानी क्या होता है, ज़रूरत से ज़्यादा गर्म होने लग जाएगा। और जब पानी ज़रूरत से ज़्यादा गर्म होने लग जाएगा तो उस पानी की गर्मी को यह भी क्या करता रहता है, सेंस करता रहता है। इसमें भी राड लगा हुआ है, यह भी राड क्या करता है, सेंस करता है। लेकिन इसकी जो सेटिंग होती है 70 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर की गई होती है। मतलब कहने का यह है, यह फिक्स मान नहीं होता है, किसी में यह अधिक हो सकता है, किसी में कम हो सकता है। थर्मोस्टेट स्विच को यदि 55 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर सेट किया गया है तो इसको 70 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर सेट किया गया होता है। कहने का मतलब है इससे थोड़ा सा ज़्यादा जो है कि ऑटो कट ऑफ स्विच को सेट करके देता है कंपनी। तो जब जो है कि हमारा थर्मोस्टेट स्विच खराब होगा तो थोड़ा सा पानी और अधिक गर्म होगा, तो 70 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर आएगा तो ऑटो कट ऑफ स्विच क्या करेगा, उसको बंद कर देगा, हीटिंग एलिमेंट को बंद कर देगा। लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा, जब यह ऑटो कट ऑफ स्विच जो है कि हीटिंग एलिमेंट को बंद करता है तो एक बार यह बंद कर दिया तो दोबारा जब आप इस, इस हीटर को चालू करेंगे, मतलब geyser को चालू करेंगे, तो वह फिर से दोबारा पानी को गर्म नहीं करेगा, तब तक नहीं करेगा जब तक कि इस कट ऑफ स्विच के पीछे एक रीसेट बटन, आप इस बटन को देख लीजिए, इस बटन को एक बार नहीं दबाते हैं तो एक बार दबा देंगे तो फिर से जो है कि यह स्विच ऑन हो जाता है और फिर से हीटिंग एलिमेंट अपना कार्य करने लग जाता है। लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा कि जब यह हीटिंग एलिमेंट काम करेगा तो फिर से पानी गर्म होगा, फिर पानी गर्म होगा तो थर्मोस्टेट स्विच अपना काम नहीं कर रहा है तो फिर से ये क्या करेगा, कट ऑफ करेगा, और जब ये कट ऑफ करेगा तो फिर से रीसेट बटन को दबाना पड़ेगा। इसका मतलब यह हुआ कि जब जो है ऑटो कट ऑफ स्विच अपने तरफ से मतलब हीटर को बंद करता है, एलिमेंट को बंद करता है, तो ऐसी स्थिति में आपको मान लेना है कि हमारा जो थर्मोस्टेट स्विच है खराब हो चुका है। तो कहने का अर्थ यही है कि आप जब auto cut off switch off हो तो उस समय आप थर्मोस्टेट स्विच को बदल बदल दें और बदलने के बाद इसके रीसेट बटन को दबा दें ताकि यह ऑन हो जाए। और फिर उसके बाद जब आपने इसको नया बदल दिया है तो बार बार अब हमारा थर्मोस्टेट स्विच ही काम करेगा, फिर से जो है कि बार बार पानी को गर्म होने के बाद बंद करता रहेगा एलिमेंट को। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा।
उसके बाद इसमें होता है रेड और ग्रीन इंडिकेटर। आप यहाँ पर देख सकते हैं geyser में ये दो इंडिकेटर आपको साफ-साफ दिख रहा है। इन दोनों इंडिकेटरों का क्या मतलब होता है, तो एक होता है पावर इंडिकेटर और एक होता है हीटिंग इंडिकेटर। हीटिंग इंडिकेटर का मतलब जो ग्रीन वाला है, हीटर जब चलता है मतलब कि एलिमेंट जब तक चलता रहता है तब तक यह ग्रीन वाला जलेगा, लेकिन रेड इंडिकेटर जैसे ही आप लाइट ऑन कर देते हैं और जब तक उसमें लाइट रहता है तब तक जो है कि लाल इंडिकेटर जलता रहेगा। मतलब लगातार हमारा लाल इंडिकेटर जलता है, जिससे यह प्रदर्शित हो पाता है कि हीटर के अंदर मतलब geyser के अंदर लाइट आ रही है। और ग्रीन इंडिकेटर जब जलेगा तो समझिएगा कि उस समय पानी गर्म हो रहा है। ठीक है, तो क्लियर हो पाया होगा, ये दोनों इंडिकेटर आपको बता दिया गया। उसके बाद ये सेफ्टी वाल्व चित्र देखिए, ये geyser के साथ भी लगा रहता है और अलग से भी, मतलब आप देखते हैं आता है और उसको आप खराब होगा तो चेंज कर सकते हैं। तो geyser में ये जो लगा हुआ है, जिधर से पानी इन किया जाता है उसी रास्ते में यह सेफ्टी वाल्व लगा रहता है। और इसका एक प्रमुख कार्य यही है कि यदि किसी कारणवश पानी ज़रूरत से ज़्यादा गर्म हो जाए, उसके अंदर भाप बन जाए, मतलब उसके अंदर गैस बनने लग जाए, तो स्टोरेज टैंक जो होता है फटने की स्थिति में आ जाता है। तो ऐसी स्थिति में जब बहुत ज़्यादा प्रेशर बनता है तो वह प्रेशर को यह वाल्व जो है क्या करता है, बाहर के तरफ निकाल देता है, तो जिससे कि हमारा जो स्टोरेज टैंक है फटने से बच जाता है और आप सेफ रहते हैं। तो सेफ्टी वाल्व का बहुत बड़ा रोल होता है। ये बहुत मतलब कभी-कभी काम करेगा, लेकिन सेफ्टी के पर्पज से ही काम करता है। जब ज़रूरत से ज़्यादा पानी गर्म हो जाता है तो ऐसी स्थिति में उसके अंदर भाप बनते हैं और गर्मी होता है और उसमें गैस बन जाता है। गैस बनने से प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो टैंक फटने की स्थिति में आ जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो एक्स्ट्रा गैस बना है, प्रेशर बना है, तो इस सेफ्टी वाल्व को खोल करके वह गैस क्या होती है, बाहर के तरफ निकल जाती है। तो उम्मीद है कि आपको ये सारी वीडियो में जो भी हमने ये सभी भागों के बारे में बताया वो सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। यदि फिर भी आपका कोई सवाल रह गया है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सवाल लिखिएगा। और हमारे पीछे के जो भी कोर्स बताए गए हैं, पढ़ाए गए हैं, उन सभी कोर्सों को करना चाहते हैं तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइएगा, वहाँ पर आपको कोर्स से संबंधित सभी प्रकार के लिंक मिल जाएंगे। जो भी कोर्स करना चाहते हैं उस लिंक को क्लिक करके आप सभी कोर्स से संबंधित वीडियो को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।